Sony Z V one, आजकल इसका बहुत चर्चा हो रहा है। यूट्यूब में ऑलमोस्ट सारे बड़े बड़े YouTubers, photographers, cinematographers, vloggers जो भी हो, Z V one को टेस्ट किया है। मैंने उसका hands-on नहीं किया। जो भी मैंने इसके बारे में जाना है मैं आपको कंसोलिडेट करके उसका PROs एंड CONs बताऊंगा and by the end of the video आपको ये क्लियरली पता चल जाएगा आपके लिए ये कैमरा है कि नहीं। हम यूजुअली डी एस एल आर और मिररलेस के बारे में बात करते रहते हैं और मुझे तो ऐसा लगने लगा था कि पॉइंट एंड शूट चला ही गया, लेकिन सोनी का Z V one जो है, it looks as if it's given a new life to the point and shoot. Twenty megapixel का वन इंच सेंसर है, जिसके वजह से आप वीडियो क्वालिटी जो है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा एक्सपेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन सिर्फ हम इमेज क्वालिटी, वीडियो क्वालिटी के पीछे भाग नहीं सकते। जब हम यूट्यूब के लिए वीडियो रिकॉर्ड करते हैं, व्लॉग करते हैं, फीचर्स भी बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है and this camera has packed features. Vloggers का जो फेवरेट पार्ट है वो आर्टिकुलेटिंग स्क्रीन है and this camera gives you that. And because it goes on the side, वो कैमरा के ऊपर की स्पेस को भी हिंडर नहीं करेगा। भले ही इसमें मेनू में टच स्क्रीन नहीं है, but it has got touch to focus. Screen को आप टच करके फोकस कर सकते हो। इसमें स्किन स्मूथनिंग का भी फीचर है, पता नहीं कितने लोग यूज़ करेंगे, लेकिन मुझे लगता है कि एक स्पेसिफिक कैटेगरी है जो इस फीचर को यूज़ करेंगे। फनी बात तो ये है, ये एक डिफ़ॉल्ट फीचर है, अगर आपको नहीं चाहिए तो आपको ऑफ करना पड़ेगा। इसका एक और बहुत अच्छी बात है, व्लॉगर्स जो है वो कौन से सिचुएशन में कहाँ पे रहेंगे ये पता नहीं चलता है। मतलब वो ऐसे ऐसे सिचुएशंस में होंगे जहाँ पे लाइट जो है, ब्राइटनेस जो है वो चेंज होता रहता है, इसीलिए उस चेंज ऑफ एक्सपोजर को हैंडल करना भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। एग्जाम्पल, अगर आप बहुत ब्राइट सिचुएशन से डार्क सिचुएशन में आ गए, उस डार्क सिचुएशन में भी this camera performs well. और अगर आप ऐसे सिचुएशन में हो जहां पे आप अंधेरे में हो लेकिन आपके पीछे बहुत ब्राइटनेस है, इसमें भी ये कैमरा उसको बहुत अच्छे से बैलेंस करने की कोशिश करता है। At least for camera of this range it does pretty good job. इसमें एक ऑप्शन है product showcase set. YouTubers specific products के बारे में जब बात करते हैं, वो हाथ से उस प्रोडक्ट को निकाल के ऐसे कैमरा के बीच में आके दिखाते हैं। At this point of time it's very important कि ये जो कैमरा है वो उस मोमेंट के लिए प्रोडक्ट को फोकस में रखे और जैसे आप प्रोडक्ट को निकाल के रख देते हैं वापस चेहरे पे फोकस करे। ये काम बहुत अच्छे से कर देता है। यहाँ पे एक बटन भी है specifically to make the background defocused. In fact मैं बहुत ही ज़्यादा सरप्राइज हो चुका हूँ इस पर्टिकुलर फंक्शनैलिटी को देख के। जब भी बैकग्राउंड ब्लर होता है इसका मतलब ये है कि अपर्चर वाइड है, और जब भी अपर्चर वाइड होता है इसका मतलब बहुत ब्राइटनेस भी आता है, मतलब एकदम से एक्सपोजर ज़्यादा हो जाता है। लेकिन इस कैमरा में एन डी फिल्टर को इस तरीके से यूज़ किया गया है कि जैसे ही आप बैकग्राउंड ब्लर बनाएंगे, जैसे ही वो अपर्चर वाइड हो जाएगा, वो लाइट को भी उसी तरीके से कॉम्पेंसेट कर देगा। This is a really really beautiful feature. In fact काफ़ी सारे व्लॉगर्स जो है इस चीज़ को मिस कर रहे थे। एन डी फिल्टर को लगाना, निकालना, ये सब बहुत मुश्किल है। व्लॉगिंग में ये थोड़ा सा ओवरहेड भी हो जाता है, but this particular camera solve this problem. Slow motion में दो सौ चालीस, चार सौ अस्सी और नौ सौ साठ एफ पी एस तक का है। ऑफ कोर्स जैसे जैसे वो स्लो मोशन ज़्यादा होगा वैसे quality of the video deteriorate होगा, लेकिन you still have an option. अगर आपको व्हाट्सएप में कोई एक छोटा सा वीडियो शेयर करना है और जो भी वो वीडियो देखेगा, they are not too concerned about the video quality. ये नौ सौ साठ एफ पी एस को यूज़ करके बहुत ही ज़्यादा स्लो मोशन क्रिएट करना, it's sometimes interesting. इसका जो माइक्रोफोन है, इनबिल्ट माइक्रोफोन ऑलरेडी काफ़ी अच्छा है और व्लॉगर्स को कंसिडर करके they have given you a complimentary sock जो ऑब्वियसली वो विंड की साउंड को स्टॉप कर देता है। इतना ज़्यादा व्लॉगर्स के लिए कस्टमाइज मुझे लगता है कि कोई भी कैमरा नहीं हुआ था। और सबसे अच्छी बात यह है, मैं काफ़ी सारे व्लॉगर्स को देखता था, इतना छोटा सा कैमरा और इतना बड़ा सा वो रोड माइक मिलता है, वो वाला यूज़ करते थे। अगर आप रास्ते पे जा रहे हो, भले ही कैमरा छोटा है, माइक बहुत बड़ा दिख जाता था। इसमें वो प्रॉब्लम भी सॉल्व हो गया। In a way there are a lot of pros to this cameras, लेकिन ऐसे नहीं कि ये बहुत आइडियल है, इसका प्रॉब्लम्स भी है। Let's discuss that. इसका वाइडेस्ट फोकल लेंथ जो है वो चौबीस एम एम है। twenty four to seventy it's a beautiful range. लेकिन जो ट्रैवलर्स होते हैं, ट्रैवल व्लॉगर्स जो होते हैं, उनको थोड़ा सा सोच के ये वाला कैमरा लेने की ज़रूरत है। Because होता क्या है, ये जितने भी वीडियोस मैंने देखा है, जिसको भी यूज़ करते हुए देखा है, स्क्रीन का बड़ा एरिया आपका चेहरा ही कवर कर देता है। काफ़ी सारे जो ट्रैवल व्लॉगर्स होते हैं वो चाहते हैं कि वो जहाँ पे है वो जगह दिखे। जब वो ट्रैवल करके बात करते हैं, हम उनके आसपास भी देखते रहते हैं कि आसपास क्या है। पर्सनली I feel जो ट्रैवल ब्लॉगर्स है, जो ज़्यादा खुद को नहीं लेकिन उस पर्टिकुलर प्लेस को दिखाना चाहते हैं, for them probably this is not a good camera. ये स्टेबलाइज अच्छे से कर देता है, लेकिन स्टेबलाइज करते वक्त ये और थोड़ा सा क्रॉप कर देता है। मतलब twenty four M M was just enough, लेकिन अब उस पर भी क्रॉप आएगा। यहाँ पे थोड़ा सा प्रॉब्लम हो जाता है। इसका मेजर प्रॉब्लम है हीटिंग प्रॉब्लम। अगर आप फोर के में इसको रिकॉर्ड कर रहे हो तो पाँच मिनट में हीटिंग शुरू हो जाता है। वैसे तो आप पंद्रह बीस मिनट तक उसको रिकॉर्ड कर सकते हो, टेक्निकली उतना रिकॉर्ड कर सकते हो, लेकिन प्रैक्टिकली आप वैसा करना नहीं चाहोगे। सुना है कि कुछ ज़्यादा ही हीट हो जाता है। ये जो हीटिंग प्रॉब्लम है ये सिर्फ फोर के पे कन्फाइंड नहीं है। नॉर्मली भी जब आप एच डी रिकॉर्डिंग करोगे, हीटिंग प्रॉब्लम उसमें भी होगा। अगर आप एक दो घंटा कंटिन्यूसली व्लॉग कर रहे हो, एच डी रिकॉर्डिंग में भी हीटिंग शुरू हो जाता है। अगर आप ऐसे व्लॉगर हो जो सुबह से शाम तक अपने कैमरा को रख के साथ में रिकॉर्ड करते ही रहते हो, this camera may not be the right camera for you. हो सकता है कि आपके रिकॉर्डिंग में आपको ब्रेक लगाना पड़ेगा। एक दो घंटा शूट करो, उसके बाद शेडो में जाओ या कोल्ड एनवायरनमेंट में जाओ and let the camera cool down. उसके बाद आपको फिर कंटिन्यू करना पड़ेगा। उतना पावरफुल बैटरी नहीं है जिसकी वजह से आपको दो तीन बैटरी तो रखना ही पड़ेगा। इसमें यू एस बी चार्जिंग का ऑप्शन है, लेकिन ये लेटेस्ट वाला नहीं है, जिसकी वजह से चार्जिंग थोड़ा उसमें भी स्लो होगा। एनीवेज, जब आप इसको लेके घूमोगे I personally feel multiple battery is only the solution. Her Sony menu की तरह ये भी थोड़ा सा कंफ्यूजिंग मेनू है, कैनन की जैसे स्ट्रेट फॉरवर्ड नहीं है, सिंपल नहीं है। लेकिन जब हम यूज़ करने लगेंगे, कोई भी मेनू हो, हम यूज टू हो जाते हैं। अगर आप कैनन से सोनी पे शिफ्ट कर रहे हो, इनिशियली आपको प्रॉब्लम आएगा मेनू सिस्टम को जानने में, क्योंकि मैक्सिमम मेनू आइटम्स जो है सोनी में बहुत कस्टमाइजेबल होता है। टेक्निकली वो ईजी होना चाहिए, लेकिन वो बहुत कंफ्यूजिंग हो जाता है। Last but not the least, this is not for film makers. इतना अच्छा क्वालिटी नहीं होगा ऑब्वियसली, because इसका जो सेंसर है वो थोड़ा सा छोटा है, वन इंच सेंसर है। स्पेसिफिकली ये व्लॉगर्स के लिए बना हुआ है। लेकिन मैं इसमें भी व्लॉगर्स का दो डिफरेंट कैटेगरी बनाना चाहता हूँ। एक वो ट्रैवल व्लॉगर्स जो ज़्यादातर प्लेस को दिखाना चाहते हैं, उनके लिए भी मुझे लगता है कि ये पर्टिकुलर कैमरा नहीं है, just because of its focal range. आपको अगर जगह दिखाने का मन है, you at least need sixteen M M. तो फिर ये किसके लिए है? ये उन यूट्यूबर्स या उन ब्लॉगर्स के लिए है जो ज़्यादातर अपने लाइफ दिखाते हैं। हम जब इनकी वीडियोस को देखने जाएंगे, प्लेस को देखने नहीं जाते हैं, इनकी बातें सुनने जाते हैं। इन यूट्यूबर्स का जो पर्सनालिटी है वो हमें कंटेंट से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। काफ़ी सारे यूट्यूबर्स जो है अपना लाइफस्टाइल ही दिखाते हैं, उनके लिए बहुत अच्छा है। आपको प्रिटी मच आइडिया है कि ये कैमरा क्या कर सकता है। जब तक वो कैमरा मार्केट में आए, जब तक वो इंडिया में एक्सेसिबल हो जाए, उतने में अगर उन्होंने कुछ कुछ प्रॉब्लम्स अगर फिक्स कर दिया, खास करके heating problem, then definitely this camera would replace many cameras. अगर हम लोग यू एस कनाडा का प्राइस देखें तो अप्रॉक्सीमेटली सिक्सटी थाउजेंड आता है। हो सकता है कि यहाँ पे उससे थोड़ा ज़्यादा हो। इसके साथ जो हैंडल आता है उसके लिए ग्यारह हज़ार एक्स्ट्रा। लेकिन अगर इस कैमरा को आप लेने वाले हो then definitely that handle will come handy. I would recommend कि आप उस हैंडल को खरीदो। It acts like a tripod also. लेकिन ये कैमरा आपके लिए है या नहीं, ये आपको डिसाइड करना पड़ेगा। I hope you like this video. If you like it, please let me know by hitting that thumbs up. Don't forget to subscribe to my channel. Thanks again. Take care.